हेलो फ्रेंट्स मेरा नाम है अक्षिता कुल्स्ट्रेस्ट और आपका अक्षिता स्कुल्खा उसमें सुवागत है आज मैं आपको बहुत ही बेसिक सी चीज से खाऊंगी की आटा कैसे भूनते हैं हाउ टू नीट डो और चपातिस मैंने एक परात में आटा ले लिया है और मैंने इसमें नमक डाला है आप चाहें तो इसके भी कर सकते हैं तो चरी आटा भूनना शुरू करती है सबसे पहले अगर आपने नमक डाला है तो इसे अच्छी से मिला दीजिए फिर उसमें थोड़ा थोड़ा करके पानी डालिए इसे अब हरके हाथों से बाइन करिए इस तरीके से कोशिश करिए साड़ा आठा एकी जगा इखटा होता है जब आप आठा गुंगे अगर आप पूरियों का आठा गुंच रहे है तो जरुए था कि आपका आठा टाइट होना सही है अगर आठा गुंगे के बाद अगर आठा गुंहाया तो ना तो ज़ाद गीला ना तो ज़ाद टाइट एक डम सॉफट होना शीए ऐसा की आठा आठा गूंगे तो देखिए अभी थोड़ा थोड़ा बाइन होने लगा हैं है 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 करता है देखिए किस तरी किसे यह अर्टमाइड होने नगा है कर्दक मिल था कमें बग्रम प्रיteenा気 determine if, कमें रटम किस तरग मृपा सब्सक्रापिऴ 40 काcha का प्रूपनाओ है किसा सुच्स था अर्टमाइब था दोका अंधित pie, किस फन्ड़क भी आतला मीत कर सकता ड़ नहीं तरूपने हो है अगर आपका आटा जाद अगील हो जाए तो आप उसमें और सुका आटा मिला सकते हैं अगर आपका आटा थोड़ा कम गीला है तो आप उसमें थोड़ा सा तेल डाल के भी ब्राइड अच्छे से कर सकते हैं देखिए हमारा आटा लगबत नीड हो चुका है जब आपका आटा पूरा अच्छी तरीकी से बाइंड हो जाए तो आप उसमें इसे ऐसे प्रैस कर सकते हैं तोड़ा सा प्राणी नालिए और इससे प्रैस कीजिए इससे इसकी बाइंडिंग बहुत यत्थी होगी और यह बहुत सॉप्दों देगा झाल झाल कि अगर अगलती से आप काटा टाइट हो जाए तो आप उसमें थोड़ा थोड़ा पानी डालके उसे सरगी से प्रैस करिए तो वो सॉफ्ट होता चाहिए तो आप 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 झाल झाल देखिए लगबख हमारा आटा तायार हो चुका है यह देखिए हमारा आटा गुन चुका है तो आप देख सकते हैं आटा कितनी आथानी से गुन चुका है अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए हुगा अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आए तो ब्लीज इसे लाइक, शेर और सब्सक्राइब जरूर कीजिए